हेलो दोस्तों, welcome to cook Carven with Sushila. आज मैं बनाने जा रही हूँ मटर पनीर। उसके लिए लिया है मैंने एक पैन, उसमें डाला है थोड़ा सा कुकिंग ऑयल। फिर हम उसमें डालेंगे थोड़ा सी काजू, अदरक, लहसुन, टमाटर, प्याज और हरी धनिया। हरी धनिया के डंठल के साथ ही मैंने उसे लिया है और इन सभी को अच्छी तरह से भून लेंगे। इसे हम डायरेक्ट भी पीस सकते थे, लेकिन अगर इसे थोड़ा सा पका के डाला जाए ना तो इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है, इसलिए हम इसे अच्छे से पका लेंगे। और इसमें डालेंगे थोड़ा सा चीनी, जो कि इसके टेस्ट को बैलेंस करेगा। जैसे टमाटर और प्याज सब चीज़ पड़ी है ना, तो उसके टेस्ट को बहुत ही अच्छा बैलेंस कर देता है वो। फिर हम लेंगे एक मिक्सचर जार और उसमें सारी चीज़ों को डालकर उसका अच्छा सा स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी। पानी आप अपने हिसाब से डालिए और इसे अच्छा सा एक पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए एकदम बढ़िया स्मूथ सा पेस्ट बन चुका है। अब हम लेंगे गैस पे एक पैन, उसमें डालेंगे थोड़ा सा कुकिंग ऑयल। कुकिंग ऑयल थोड़ा ज़्यादा ही डालेंगे क्योंकि इसमें हमें फ्राई करना है पनीर, और उस जो बचा हुआ तेल होगा उसी में हम मसाले को फ्राई कर लेंगे। पनीर को मैंने ट्रायंगल शेप में कट किया है और फिर इसे अलटते पलटते थोड़ा पका लेंगे। पनीर को मैंने थोड़ा ज़्यादा ही पका लिया है, एक्चुअली मैं कुछ और कर रही थी तो कुछ ज़्यादा ही पक गया। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और जो बचा हुआ ऑयल है उसमें थोड़ा सा और ऑयल ऐड करेंगे और फिर हम इसमें डालेंगे खड़ा मसाला। इसमें मैंने डाला है लाल मिर्च पाउडर, बड़ी इलायची, काले मिर्च, लौंग और दालचीनी, तेज़पत्ता डालकर फिर इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। और जले ना तुरंत ही हम इसमें पेस्ट डाल देंगे, जो हमने टमाटर, प्याज, धनिया और अदरक लहसुन का पेस्ट बनाया था काजू के साथ, उसको डालकर अच्छी तरह से इसे भून लेंगे। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से हल्दी, नमक और गरम मसाला। इसमें मैंने डाला है गरम मसाला, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, नमक। इन सभी को डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और इन मसालों को अब तब तक भूनना है तब जब तक कि इसमें से ऑयल सेपरेट ना होने लगे। देखिए कलर बहुत ही बढ़िया आ रहा है इसका। और हम इसे आराम से चलाते हुए पकाएंगे जब तक कि तेल सेपरेट ना हो जाए। ये देखिए अब तेल थोड़ा थोड़ा सेपरेट हो रहा है। अब इसमें हम डालेंगे हरा मटर और फ्राई किया हुआ पनीर और इन सभी को अच्छी तरह से धीरे धीरे मिक्स करते हुए, चलाते हुए मिक्स करेंगे। और फिर इसमें मुझे ज़्यादा ग्रेवी नहीं बनानी है, थोड़ी थिक ही रखनी है, इसलिए जो इस जार में हमने मसाले को पीसा था उसमें थोड़ा सा हम लोग दूध और थोड़ा सा पानी डालकर इसमें मिक्स करके इसमें डाल देंगे। आ, इसमें चाहिए तो मलाई भी हम ऐड कर सकते थे, लेकिन आज मेरे पास मलाई थी नहीं, तो मैंने थोड़ा सा दूध और पानी डालकर इसे ग्रेवी रेडी कर ली है। फिर इसमें डालेंगे हम भुना मसाला जो मैंने घर पे बनाया है। ये बहुत ही बढ़िया कर देता है किसी भी सब्ज़ी को। इसकी रेसिपी में मैं जल्द से जल्द शेयर करूँगी यूट्यूब पर। ये हमारी सब्ज़ी तैयार हो गई है। इसे एक बार चलाएंगे और पाँच मिनट के लिए और पकने देंगे।
ये हमारी सब्ज़ी देखिए कितनी बढ़िया कलर ये आई है, लग रहा है ना एकदम यमी सा, बहुत ही टेस्टी बना है। ये देखिए, परफेक्ट मटर पनीर तैयार है। अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। सर्व करने के पहले मैं थोड़ा सा इसके अंदर मैं पनीर को ग्रेट करूँगी। इससे क्या होता है ना, जो ग्रेवी के अंदर भी एक बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आ जाता है पनीर की वजह से। और अगर आपने ग्रेवी थोड़ी सी पतली रखी है ना तो इस तरह से एक टुकड़े को पनीर को इसमें वो ग्रेट करके डाल दीजिए, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। पर मुझे ज़्यादा थिक नहीं करनी थी, इसलिए मैंने थोड़ा कम ही डाला है। पर अगर आपका थोड़ा सा ग्रेवी वो नॉर्मल हो तो उसमें आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। फिर हम डालेंगे हमारा फेवरेट हरा धनिया और अब सर्व करेंगे इसे। सर्व करने के लिए हमारा मटर पनीर तैयार है। अगर मेरी मटर पनीर की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। Thank you for watching my videos. घर पे मटर पनीर बनाइए, खाइए और खिलाइए। Bye bye.